हम बात कर रहे हैं BHEL की। अगर लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो हमको छोटी मोटे अपसाइड के साथ इसमें क्लोजिंग देखने के लिए मिल सकती है। छोटे मोटे अपसाइड के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। हम देख सकते हैं कि स्टॉक ने हमको 200 के लेवल, जिसको हमने टारगेट के तौर पर डिस्कस किया था, 200 तक का लेवल हमको देखने के लिए मिल सकते हैं और स्टॉक ने एग्जैक्ट 200 के लेवल से ही हमको गिरावट दिखाई है। हमको सेलिंग देखने के लिए मिली है। इसके तगड़े रेजिस्टेंस है ये 200 का लेवल जो है, इसका तगड़ा और इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है ये, तो वहाँ से ही हमको गिरावट देखने के लिए मिली है। अब स्टॉक ने गिरावट ली है तो हमको देख सकते हैं कि बड़ा सेलिंग प्रेशर आया है। इमीडिएट सपोर्ट का काम करने वाला ये जो लेवल है जहाँ से रिजेक्शन लिया था स्टॉक ने और उसी को ब्रेकआउट के बाद हमको 200 के टारगेट देखने के लिए मिले 190 का लेवल इमीडिएट सपोर्ट का काम करने वाला है। इसको ब्रेकडाउन करता है तो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल बनने वाला है 188 का लेवल, 187, 188 का लेवल और 180 का लेवल एक तगड़े सपोर्ट का काम करेगा। लेकिन अब यहाँ हमको थोड़ा इंतज़ार करना है, फ्रेश बाइंग करने के लिए थोड़ा इंतज़ार करना है, क्योंकि 200 के लेवल से स्टॉक ने गिरावट दिखाई है। यहाँ से हमको और गिरावट देखने के लिए मिल सकती है। हमको 180 तक का भी फॉल बेल में देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि स्टॉक ऑलरेडी बहुत भाग चुका था। तो यहाँ से आप हो सकता है कि प्रॉफिट बुकिंग देखने के लिए मिले और स्टॉक में गिरावट आए, इसीलिए अभी थोड़ा इंतज़ार करना है फ्रेश बाइंग के लिए। हो सकता है 190 के लेवल से हमको एक जंप देखने के लिए मिले, छोटा मोटा 194 तक का जो इसका रेजिस्टेंस जोन है वहाँ तक का जंप देखने के लिए मिले। लेकिन इस जंप पर अब हमको बुलिश नहीं होना है, क्योंकि हमको गिरावट देखने के लिए मिल सकती है, इसके पूरे पूरे चांस बन रहे हैं।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
अगर फ्रेश एंट्री लेनी है तो स्टॉक को 194 के ऊपर सस्टेन होने देना है। 194 के ऊपर 2-3 दिन अगर सस्टेन हो जाता है तो वैसे कंडीशन में बाउंस बैक के साथ ये जो हाई है इसको ब्रेकआउट देता हुआ नज़र आ सकता है। लेकिन ये इसका तगड़ा रेजिस्टेंस जोन है, लगता नहीं है कि बाउंस बैक होकर भी इसको सेकंड टाइम में ब्रेकआउट कर जाए। यहाँ से आगे हमको छोटा मोटा सेलिंग प्रेशर देखने के लिए मिल सकता है, इसीलिए ठीक रहेगा कि 200 के ब्रेकआउट पर ही पोजीशन बनाई जाए। अगर 200 के लेवल को ब्रेकआउट कर जाता है तो वैसे कंडीशन में फिर हमको बड़ी तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है। लेकिन अभी हमको थोड़ा इंतज़ार करना है, थोड़ा सा अवेयर रहना है। वीडियो जो है एजुकेशन पर्पज़ के लिए, कोई बाय और सेल की सलाह नहीं है।